प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, जी ट्वेंटी की अध्यक्षता भारत के लिए विश्व कल्याण की दृष्टि से एक बड़ा अवसर। छत्तीसगढ़ की प्रसिद्ध लोक गायिका ममता चंद्राकर को मिलेगा संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार। अग्निवीर बनने युवाओं में उत्साह और उमंग, प्री भर्ती रैली में 400 से अधिक युवाओं ने दर्ज कराई अपनी उपस्थिति। और राष्ट्रीय कैडेट कोर एनसीसी आज अपना चौहत्तरवां स्थापना दिवस मना रहा है। प्रदेश में भी हो रहे हैं विभिन्न आयोजन। नमस्कार, आप देख रहे हैं दूरदर्शन समाचार। मैं हूं मनीष अहलूवालिया और अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि जी ट्वेंटी समूह की अध्यक्षता भारत के लिए विश्व की भलाई और विश्व कल्याण का एक बड़ा अवसर है। आज आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में उन्होंने कहा कि शांति हो या एकता, पर्यावरण के प्रति संवेदनशीलता हो या टिकाऊ विकास, भारत के पास इन सब से जुड़ी चुनौतियों का समाधान है। प्रधानमंत्री ने 18 नवंबर को एक ऐतिहासिक दिन बताया जब निजी क्षेत्र के पहले रॉकेट विक्रम एस को अंतरिक्ष में भेजने में सफलता मिली।
पूरे देश ने स्पेस सेक्टर में एक नया इतिहास बनते देखा। इस दिन भारत ने अपने पहले ऐसे रॉकेट को अंतरिक्ष में भेजा जिसे भारत के प्राइवेट सेक्टर ने डिजाइन और तैयार किया था। इस रॉकेट का नाम है विक्रम एस। श्रीहरिकोटा से स्वदेशी स्पेस स्टार्टअप के इस पहले रॉकेट ने जैसे ही ऐतिहासिक उड़ान भरी, हर भारतीय का सिर गर्व से ऊंचा हो गया। साथियों, विक्रम एस रॉकेट कई सारी खूबियों से लैस है। दूसरे रॉकेट्स की तुलना में यह हल्का भी है और सस्ता भी है। इसकी डेवलपमेंट कॉस्ट अंतरिक्ष अभियान से जुड़े दूसरे देशों की लागत से भी काफी कम है। कम कीमत में विश्व स्तरीय स्टैंडर्ड स्पेस टेक्नोलॉजी में अब तो ये भारत की पहचान बन चुकी है।
प्रधानमंत्री ने प्रौद्योगिकी से जुड़े नवाचार के बारे में कहा कि भारत ड्रोन के क्षेत्र में तेजी से आगे बढ़ रहा है। उन्होंने कहा कि कुछ ही दिन पहले हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिले में ड्रोन की मदद से सेब की खेप लाई गई।
भारत तेजी से आगे बढ़ रहा है। कुछ दिनों पहले हमने देखा कि कैसे हिमाचल प्रदेश के किन्नौर में ड्रोन्स के जरिए सेब ट्रांसपोर्ट किए गए। किन्नौर हिमाचल का दूर सुदूर जिला है और वहाँ इस मौसम में भारी बर्फ रहा करती है। इतनी बर्फबारी में किन्नौर का हफ्तों तक राज्य के बाकी हिस्से से संपर्क बहुत मुश्किल हो जाता है। ऐसे में वहाँ से सेब का ट्रांसपोर्टेशन भी उतना ही कठिन होता है। अब ड्रोन टेक्नोलॉजी से हिमाचल के स्वादिष्ट किन्नौरी सेब लोगों तक और जल्दी पहुँचने लगेंगे। इससे हमारे किसान भाई बहनों का खर्च कम होगा, सेब समय पर मंडी पहुँच पाएगा, सेब की बर्बादी कम होगी। साथियों, आज हमारे देशवासी अपने इनोवेशन से उन चीजों को भी संभव बना रहे हैं जिसकी पहले कल्पना तक नहीं की जा सकती थी।
प्रधानमंत्री ने परंपरा और पारंपरिक ज्ञान को सहेजने के लिए नागालैंड में किए जा रहे प्रयासों की सराहना की। उन्होंने कहा कि राज्य में लिडी क्रोयू नाम का संगठन है जो राज्य की संस्कृति के उन आयामों को पुनर्जीवित करने का प्रयास कर रहा है जो लुप्त प्राय होने की कगार पर हैं।
समाज की जीवन शैली, उनकी कला, संस्कृति और संगीत, ये हर किसी को आकर्षित करती है। ये हमारे देश की गौरवशाली विरासत का अहम हिस्सा है। नागालैंड के लोगों का जीवन और उनके स्किल्स सस्टेनेबल लाइफस्टाइल के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है। इन परंपराओं और स्किल्स को बचाकर अगली पीढ़ी तक पहुँचाने के लिए वहाँ के लोगों ने एक संस्था बनाई है जिसका नाम है लीडी क्रोयू। नागा संस्कृति के जो खूबसूरत आयाम धीरे धीरे खोने लगे थे, लीडी क्रोयू संस्था ने उन्हें फिर से पुनर्जीवित करने का काम किया।
प्रधानमंत्री ने श्रोताओं से उनके क्षेत्र में किए जा रहे ऐसे अन्य विशिष्ट प्रयासों को साझा करने की अपील भी की। प्रदेश में फसल उत्पादन को प्रोत्साहित करने और किसानों को उनकी उपज का सही दाम दिलवाने के लिए राज्य सरकार ने राजीव गांधी किसान न्याय योजना की शुरुआत की है। इस योजना के तहत धान और मक्का के बाद अब गन्ना किसानों को भी जोड़ा गया है। प्रदेश के कृषि मंत्री रविंद्र चौबे ने बताया कि हाल ही में गन्ना उत्पादक किसानों को तिहत्तर करोड़ रुपए की राशि उनके खाते में सीधे अंतरित की गई।
धान को हमने शुरुआत किया था, अन्य फसलों को भी उसमें शामिल किया गया और गन्ना को भी हमने उसमें शामिल किया है। और अभी पिछले हफ्ते ही माननीय मुख्यमंत्री जी के हाथों तिहत्तर करोड़ रुपया गन्ना उत्पादक किसानों के खाते में हस्तांतरित किया गया है। छत्तीसगढ़ पहला राज्य है जो इतनी राशि गन्ना उत्पादक किसानों को दे रहा है। सारे हिंदुस्तान में हमारे बराबर की राशि किसानों को कोई भी राज्य नहीं दे पा रहा है।
गौरतलब है कि इस योजना के तहत किसानों को सहकारी समितियों के माध्यम से उपार्जित मात्रा के आधार पर अधिकतम दस हजार रुपए प्रति एकड़ की दर से सहायता राशि दी जाती है। छत्तीसगढ़ के एकमात्र इंदिरा कला संगीत विश्वविद्यालय खैरागढ़ की कुलपति ममता चंद्राकर का संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार के लिए चयन किया गया है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू दिल्ली में आयोजित एक विशेष समारोह में उन्हें सम्मानित करेंगी। संगीत नाटक अवार्ड के रूप में ममता चंद्राकर को एक लाख रुपए और ताम्रपत्र प्रदान किया जाएगा। इस पुरस्कार के लिए चयनित होने पर पद्मश्री ममता चंद्राकर ने हर्ष व्यक्त करते हुए कहा कि आज मेरे जीवन की तपस्या पूरी हो गई है। उन्होंने कहा कि इस पुरस्कार से सम्मानित होना किसी भी कलाकार के लिए बड़ी बात है।
एक बहुत सौभाग्य के बात होते और ये सौभाग्य मोला आज मिले हैं। एकर लिए मैं अपन माता पिता और मोर बड़े भाई लाल राम कुमार सिंह उनला ये पुरस्कार ला समर्पित करना चाहत हूँ और उनका ढेर सारा आशीर्वाद और पूरा जनता के आशीर्वाद मोला हमेशा ऐसे मिलत रहे। एक, एकर लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ। जय जोहार।
गौरतलब है कि ममता चंद्राकर छत्तीसगढ़ के मशहूर लोक गायिका हैं। उन्होंने छत्तीसगढ़ के राज्य गीत अरपा पैरी के धार को भी स्वर दिया है। जांजगीर चांपा जिले में आयोजित अग्निवीर प्री भर्ती रैली में 400 से अधिक युवाओं ने अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। इस दौरान युवाओं को दौड़ने, पुलअप और लंबी कूद की तैयारियां करवाई गईं। भूतपूर्व सैनिकों द्वारा की गई इस पहल का युवाओं ने स्वागत किया।
अच्छे से ट्रेनिंग करा रहे हैं और पहले जो हमारे हम लोग ठीक से नहीं कर पा रहे थे, अभी हम लोग को उससे बहुत फ़ायदा हो रहा है और हमारी टाइमिंग अभी बहुत अच्छे आ रही है पहले से। और दो तारीख को हम लोग जितनी प्रैक्टिस किए हैं उसका हम लोग को लाभ होने वाला है।
आज अग्निवीर प्री रैली का आयोजन किया गया था भूतपूर्व सैनिक संघ द्वारा। यहाँ आज हम लोगों को 1600 मीटर की रनिंग और पुलअप्स और लॉन्ग जंप की कराया गया, जिसमें बहुत सारे टिप्स एंड सुधार हमारे किए गए। हम पहले टाइमिंग सही नहीं आ रही थी, लेकिन यहाँ के जो टिप्स दिए गए भूतपूर्व सैनिक संघ के जवानों द्वारा और यहाँ के फिजिकल ट्रेनर सर, सर के द्वारा, तो बहुत सारे सुधार हुए हैं। और जैसे कि दुर्ग में आयोजन होने वाली रैली, उससे पहले की प्री रैली उसी के जैसे आयोजन किया गया था।
वहीं प्री भर्ती रैली में युवाओं को प्रशिक्षण दे रहे भूतपूर्व सैनिक दीपक यादव ने बताया कि उनके द्वारा युवाओं को पुलिस, उप निरीक्षक और सेना में भर्ती के लिए निःशुल्क प्रशिक्षण दिया जा रहा है।
ट्रेनिंग दे रहा हूँ बच्चों को। मेरा और मेरे संघ का सिर्फ यही उद्देश्य है कि हमारे ज़िले से, हमारे देश से अच्छे ट्रेनिंग करके फौज में भर्ती हो, आर्मी में, पुलिस में, एसआई में, यहाँ हम हर तरीके से सब चीज़ का ट्रेनिंग देते हैं ताकि बच्चे भर्ती होने से पहले अपने आप को फिट करें और जब भर्ती हो तब वहाँ जाके अच्छा परफॉर्मेंस दें और सही तरीके से वहाँ जाके भर्ती हो जाएँ।
गौरतलब है कि आगामी 2 दिसंबर को दुर्ग जिले में अग्निवीर भर्ती रैली का आयोजन किया गया है। राष्ट्रीय कैडेट कोर एनसीसी आज अपना चौहत्तरवां स्थापना दिवस मना रहा है। दुनिया का सबसे बड़ा ये गणवेशधारी युवा संगठन सन 1948 में स्थापित किया गया था। एनसीसी दिवस पर कैडेट्स आज समूचे देश में मार्च पास्ट, सांस्कृतिक गतिविधियों और सामाजिक विकास के कार्यक्रमों में भाग ले रहे हैं। इस अवसर पर छत्तीसगढ़ में भी अनेक कार्यक्रमों का आयोजन किया जा रहा है। दुर्ग जिले के भिलाई में आयोजित स्थापना दिवस समारोह में आर्मी और एयर विंग के कैडेट्स ने हिस्सा लिया। कार्यक्रम में एनसीसी कैडेट्स ने आकर्षक मार्च पास्ट किया। मार्च पास्ट के बाद स्कूली बच्चों द्वारा रंगारंग सांस्कृतिक कार्यक्रमों की प्रस्तुतियाँ भी दी गई।
Senior Secondary School, Sector 7.
Bhilai इस्पात संयंत्र के कार्यपालक निदेशक एम एम गाडरे ने दूरदर्शन समाचार से बातचीत में बताया कि जिन उद्देश्यों को लेकर एनसीसी की स्थापना की गई थी, उसमें काफी हद तक हम सफल रहे हैं।
उदाहरण देते हुए दो पैरा जंपर अभी गिराए गए हैं जो पैराशूट के थ्रू गिर रहे हैं।
हम एकत्रित हुए हैं और ये बहुत ही पुनीत अवसर है क्योंकि 1948 में जब इसकी स्थापना हुई थी, उस समय जिस सोच के साथ इसकी स्थापना की गई थी, आज हम वहाँ काफ़ी हद तक कामयाब हो चुके हैं। राष्ट्र निर्माण, देशभक्ति, त्याग, समर्पण आदि की भावना बच्चों में भरना और उनको एकात्मता के सूत्र में पिरोना इसका उद्देश्य है।
आरसी मॉडल में तीन टाइप के कंट्रोल सरफेसेस होते हैं।
इसमें काफ़ी हद तक हम सफल हुए हैं।
समारोह के दौरान विभिन्न क्षेत्रों में उत्कृष्ट कार्य करने वाले कैडेट्स को पुरस्कृत भी किया गया। गौरतलब है कि एनसीसी युवाओं को उनके विकास के लिए विभिन्न प्रकार के अवसर प्रदान करता है। संविधान दिवस के अवसर पर प्रदेश भर में विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन किया गया। इसी कड़ी में बस्तर और कोंडागांव में भी संविधान दिवस का आयोजन किया गया। इस अवसर पर कोंडागांव कलेक्टर दीपक सोनी ने कहा कि देश के संविधान की उद्देशिका के अनुरूप सभी नागरिकों की भलाई के लिए पहल आवश्यक है। इस दिशा में समाज के निर्धन और जरूरतमंदों के विकास के लिए सभी को मिलकर समन्वित प्रयास करने होंगे। श्री सोनी ने बताया कि जिला प्रशासन सभी क्षेत्रों के लोगों को मूलभूत सुविधाएँ देने के लिए हर संभव पहल कर रहा है।
इधर जगदलपुर के जिला और सत्र न्यायालय में संविधान दिवस के अवसर पर कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस अवसर पर अधिवक्ताओं ने जिला न्यायालय परिसर से एक रैली निकाली। ये रैली शहर के विभिन्न मार्गों से होते हुए अमर जवान ज्योति पहुँची, जहाँ शहीदों को नमन किया गया। धारणा बदलने से कैसे तस्वीर बदलती है, इसकी मिसाल नवगठित जिले मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर के कलेक्टर पीएस ध्रुव ने पेश की है। चिरमिरी नगर निगम के स्वच्छता अभियान का जायजा लेने निकले कलेक्टर की नजर कचरा उठाने वाले एक बालक पर पड़ी और उन्होंने बालक को अपने पास बुलाकर पूछताछ की। बालक ने बताया कि परिवार का पेट पालने के लिए वो पढ़ाई छोड़कर कबाड़ बीनने का काम कर रहा है, जिसके बाद कलेक्टर ने तत्काल नगर निगम के अधिकारियों को इस बालक के विद्यालय में दाखिले का आदेश दे दिया। साथ ही उसे गणवेश और किताबों के अलावा अन्य आवश्यक संसाधन भी मुहैया कराने के निर्देश दिए गए हैं। कलेक्टर ने स्थानीय लोगों से कहा कि हमें प्रयास करने चाहिए और धारणाएँ बदलनी चाहिए। कचरे से किताब तक के सफर में कलेक्टर ने कहा कि घुमंतु बच्चों को शिक्षा से जोड़ने के प्रयास किए जाने की जरूरत है। साथ ही समाज को इन बच्चों के प्रति अपनी धारणा भी बदलनी चाहिए।
साफ सफाई के निरीक्षण के दौरान एक बच्चा प्रिंस पाया गया है, जिसे तत्काल उसी दिन बड़ी बाजार के प्राथमिक शाला स्कूल में भर्ती करा करके उसको गणवेश पाठ्य पुस्तक सामग्री प्रदान किया गया है। वर्तमान में वह बालक प्रिंस कक्षा चौथी में जा करके पढ़ अन्य बच्चों के साथ पढ़ाई कर रहे हैं। और इसके बाद जो जिले के अन्य जो नगरीय निकाय हैं, चिरमिरी सहित सभी में इस तरह के घुमंतु किस्म के जो बच्चे हैं, जो खाली बाटल, शीशी, पन्नी या अन्य वस्तु कचरे से एकत्रित कर रहे हैं, ऐसे बच्चों का सर्वेक्षण करके सभी को नज़दीक के शासकीय प्राथमिक शाला, माध्यमिक शाला स्कूल में उसको भर्ती कराया जाएगा। उसकी शिक्षा की व्यवस्था पर पूरा ध्यान रखा जाएगा।
कलेक्टर ने विभिन्न विभागों की एक टीम गठित कर जिले भर से ऐसे बच्चों को चिन्हांकित करने के निर्देश दिए जो किसी कारणवश पढ़ाई छोड़ चुके हैं। ऐसे बच्चों को राज्य सरकार से मिलने वाली योजनाओं का लाभ दिलवाकर शिक्षा से उन्हें जोड़ने का प्रयास किया जाएगा। बेमेतरा शहर के एक निजी स्कूल में सात साल तक के बच्चों के लिए किड्स फीट डे का आयोजन किया गया, जिसमें 400 से अधिक बच्चों ने भाग लिया। इस दौरान विभिन्न खेल स्पर्धा के साथ सांस्कृतिक कार्यक्रमों ने उपस्थित पालकों का मन मोह लिया।
स्कूल की चेयरमैन भावना बोहरा ने मीडिया से बातचीत में बताया कि इस वार्षिक समारोह का आयोजन बच्चों में पढ़ाई के साथ साथ अन्य गतिविधियों में रुचि जगाने के लिए किया गया है।
से क्लास थर्ड तक के स्टूडेंट्स का। और आप जैसा कि देख रहे हैं बच्चे पार्टिसिपेट कर रहे हैं, डेफिनेटली फर्स्ट सेकंड आने की ख्वाहिश सब में है, लेकिन हम एज अ स्कूल मैनेजमेंट यही चाहते हैं कि सारे बच्चों का पार्टिसिपेशन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ में पेरेंट्स भी बहुत बड़ी संख्या में हैं बच्चों को मोटिवेट करने के लिए।
खेल स्पर्धा में पहले, दूसरे और तीसरे स्थान प्राप्त करने वाले बच्चों को शील्ड और मेडल देकर पुरस्कृत किया गया। और इस बुलेटिन में इतना ही। इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।